हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बच्चों, आप सभी का स्वागत है फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों, आज हम सभी हल करेंगे हमारे विषय हिंदी, कक्षा तीन, सप्ताह बाईस, उपविषय है बच्चों व्याकरण। तो बच्चों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिए। प्रश्न पहला है बच्चों, दिए गए गलत शब्दों का शुद्ध रूप लिखिए। तो बच्चों, हमें यहाँ शुद्ध रूप इनके लिखने हैं। सूरज, मिठाई, प्रश्न, दादी, विद्यालय, किताब, चूहा, बहादुर, बंदर, धोबी। ठीक है बच्चों, तो इन सभी शब्दों का हमने क्या करा है, यहाँ पे इनका शुद्ध करके लिखा है। अगला है निम्नलिखित शब्दों के तीन तीन पर्यायवाची या समानार्थक शब्द लिखे। आकाश का क्या होगा? नभ, गगन और आसमान। नदी, तरनी, तटनी और सरिता। बादल, नभ, सॉरी, बादल के होंगे मेघ, जलद, वारिद वारिद। जंगल, वन, अरण्य, कानन। पक्षी खग, विहग, नभचर। राजा, भूपति, महिप और सम्राट। ठीक है बच्चों, इस तरह से आपको लिखना है। बच्चों, पर्यायवाची शब्द होते क्या हैं? देखिए, कई शब्दों के एक ही अर्थ होते हैं। ऐसे समान अर्थ वाले शब्दों को समानार्थक शब्द या पर्यायवाची शब्द कहते हैं। जैसे स्कूल को हम विद्यालय या पाठशाला भी बोलते हैं। स्कूल, पाठशाला और विद्यार्थी, ये सभी क्या हुए? पर्यायवाची शब्द हुए।
नुक्ता वाले शब्द बच्चों, नुक्ता क्या होता है? बिंदु। कमज़ोर, तूफान, ज़रूर, जुल्म, मजदूर, फ़कीर, ताज़ा आदि शब्दों में नुक्ता लगा हुआ है, इन्हें नुक्ता वाले शब्द कहते हैं। तो देखिए बच्चों, ये हमारा बिंदु को हम क्या कहेंगे? नुक्ता कहेंगे। तो बच्चों प्रश्न तीन है, निम्नलिखित शब्दों में उचित स्थान पर नुक्ता का प्रयोग कीजिए। अब रोज़ रोज़ में हम कहाँ लगाएंगे? जय के नीचे। गरज, टेलीफोन, जीनत, नाज, लिफाफा, लिफाफा, साफ, फर्श, फांसी, बर्फ। अगला है बच्चों मुफ्त, सफ़ेद, फरियाद, इज्जत। तो बच्चों हमने सभी यहाँ पे नुक्ता लगा करके और इन सही शब्दों को फिर से लिखा। अब बच्चों आप सभी को अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक बटन लाइक बटन दबा करके सभी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिख कर बताएं कि आप सभी को वीडियो कैसा लगा। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से जाइए लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।